नमस्कार दोसों आप शबी का बहुत बहुत श्वागत दे दोसों आप शबी को बता दे कि आज की इस वीडियो में हम आपको आपके जी उनकाल की बहुत बड़ी शचाईशे रूबरू कराने वाले हैं जो दोस्तों यो कहें तो आपके जुन काल की हम चिन्ताएं आज के इस वीडियो में खत्म करने वाले हैं। जो भी परिशानियां हैं दोस्तों वह यश में इस वीडियो को देखने के बाद आपका खत्म होना निसी थे बसरती दोस्तों आप शबी से बस यही निवेतन रहेगा कि इस वीडियो को शुरू से लेकर अंधर तक आप ध्यान से देखेगा और ध्यान से हमारी बातों को दोस्तों जो बता दे कि ऐपका जो शुभा होता है और फिछले समी 10 योे हुए तो क्या हूए है दोस्तों आपने पिछले समें में किसी के शाथ कभी भी भेदवावाला वहवार नहीं रखा है आपने जूनकाल में एश वैवार कभी रखा ही नहीं है या पिर रखने की लेकती है जिनके लिए भी किया है दोस्तों आपने बिल्कुल ही शच्चे दिल से उसे किया है सिद्धत के शाथ क्या है ताकि कोई आपको कहने शक्ता कि इन इन बातों में खोट है जिए दोस्तों और जब भी आपके श्रमाहिते ही नहीं है आपके भावनों को ठेश पहुसाते हैं कभी आपकी भावनों का कदर वो लोग नहीं करते हैं जी हैं दोस्तों इसके साथी हम आप शिपी को बता दें कि आपका जो स्वभाव होता है बहुत ही शांत स्वभाव के आप इंशान होते ही प्रंतु अगर आपको एक बार गुष्ट आ जाए तो दोस्तों फिर आपको शमालना भी मुस्किल हो जाता है आपके कुरोध को कोई क प्रंट्रोल नहीं कर सकता यदि आप क्रोधित हो जाए यदि आप आविश्माज जाए तो आप वही करेंगे जो आपका मन करेगा जिस चीज़ को आप पशंद करते हैं आप वहीं चीज करेंगे इसमें दुसरे की दखल अंदाजी आप बिलकुल भी पशंद नहीं करते आ आपके अंदर बहुत शारी खाज गुण होते हैं और कुछ नकार्थां भी गुन होते हैं खुन करत झ्षावटों आपको शक्ता पता भी नहीं होता है आप आपके इतनच अशारी ने अच्छी खुबियां हैंसे यह च्दू बातिं को नहीं चल पाता जिसे कि दोस्वों, आप शुबी को बता दें, कि यदि आप किश्री के उपर खूस हो जाएं, तो दोस्वों उन पर आप अपना सब कुछ ने उचाबर कर देते हैं, सब कुछ उन पर लुटा देते हैं, जिसे कि ले जाओ, सब कुछ तुमारा है, इस परकार दिल खोल कर पर बिश्वास किया है शब कुछ उन पर लूटा दिया है नेचावर कर दिया है वही लोग आप से जो हैं मूँ फिर लेते हैं पर तो नहीं लेकिन पीट पीछे आपकी बुरायां करते हैं आपकी निंदा भी करते हैं शाधी दोस्वों हम आपको यह बात बता दें कि आप ल दोस्वों आपको तकलिफ तब होती है जब जिसके लिए आपने शब कुछ किया है जान से जदा उस पर भरोशा किया है और वहीं लोग आपके कारियों में रुकावट बन रहे हैं वहीं लोग आपको नुक्षान पहुंचा रहे हैं तो दोस्वों आपको बुरा लगता है कि पहले शमें जो वेक्ति मेरे शाथ ता जिसके लिए हमने सब कुछ किया और उशी ने आज हमको धुखा दिया है तो यह शी समय में आपको धुख होता है और आपकी भावनाओं को यह में ठेश पहुंचती है लेकिन दोस्तों हम आप शुभी को यह बात बता दे कि आपने अपने जुनकाल में बहुत कुछ सहा है बहुत शारे चीजों को बरदाश किया है जे दोस्तों बहुत शारे परिशानियों को जैला है बहुत शारे शंकर्श आपने अपने जुनकाल में किया है और अभी भी करत से आ रहे हैं आप चुबी को बता हैं कि आप हमैशा परिशनियाँ चलते रहते हैं चाहे हुआ मासिक्हली उप्र Clara क्लेश को लेकर आप बहुत ज्यादा सोचते हैं वे अपनले कि चीज आप को बता दें जो खुबिआ आपके अंदर है उनसे आप अंजान है कि दोस्तों आपके जिवनकाल में इतनी शारी प्रिशानिया इतना शारा चिंता इतने शारे श्रमश्याएं होने के बावसुत भी आप कभी भी पीछे नहीं हड़ते आप लगातार श्रमश्याओं का डट कर सामना करते हैं सहांच के सा अपने कारियों में लगे रहते हैं और दोस्तों इन्हीं की बदोनत आपने जुनकाल में हमेशा शफलता को चूते हैं और आगे बढ़ती रहते हैं ज्यादोस्तों और दोस्तों इन्हीं से ही शमाल में भी आपका शमान बढ़ता है आपकी व्यक्तितु का पहचान आपकी श्रंगर्षा return नहीं है जिनमें आपको शंगर्ष ना करना पढ़ा हो जैन दो सो आपकी जुनकाल में आपको हर कारियों में श्रंगर्ष करना पड़ता है तभी जाकर आपको शुपलता मिलती है तो सब्सक्राइब होंगे कि आपके बगल की कोई इंशान कोई आदमी अशा होगा जिने बहुत आरे चीज़ें असाने से मिल जाती है लेकिन दोस्तों आपको वे शब चीज़ें असाने से तहुत करते हैं कि हमारा आने वाला श्रमयब केशावइतित होने वाले हैं आद हमें किश्मतत कब बदलेगा जिनका आज में हमारे खुशी कर आएंगी हमारे वह सपने कप सचोंगे जिन के लिए हम और भी इ 투 कर रहे हैं तो दोस्तर मां फिख को बता दें कि अब आपका वक्त आगया है अब आपका किश्मत बदालने वाला है पर्दोस्तों अब आपका भाग शात्य आश्मान पर जाने वाले हैं यानि कि दोस्तों जुनकाल में जो भी परिश्यानियां है वह धीरे-धीरे खत्म होने वाली है इस महिने के अंत तक आपको अपने जुनकाल में बहुत बड़ी खुशकवरी मिलने वाली है जो कि दोस्तों आप शुब के जुनकाल को बदल देंगे तो दोस्तों इस महिने में गरहों की जो गोजर है आपके लिए शुब दिखाई दे रहे हैं और दोसों इनमें आपको कुछ विसेश बातों का धियान रखना होगा जो कि दोस्तों आपके लाप के कारियों में रुकावतें पेदार नहीं होने देंगे दोसों अपने उपर वालों को देखा तो लगता है कि कुछ भी नहीं है हमारे पाश अपने शे नेचे वालों को देखा तो लगता है कि बहुत कुछ है मेरे पाश जिन्दगी में जो मिला है उससे कभी भी नहों हो उदाश क्योंकि भगवान ने हमारे लिए वही चुना है ज दें जय श्रीकिष्णा राधी रादे दोस्तों बात करते हैं दोस्तों यश्में तरक्की के नए रास्ते खुलने में भागया आपका श्यों कराया प्रसितिया अनुकूल है इसका भरपूर शदियों प्योग करें दोस्तों अचाना की किसी फिरी मित्री से मुलाकात आपको में खुशी देगी और दोस्तों किसी महत्पूर मद्दे पर शकारत्मक बात चीथ भी यश्में होशकती है इसको प्रादे दोस्तों यश्में अगर आपके शावधानी को लेकर बात करें तो दोस्तों कभी-कभी शक और कुरोत की वज़शे बेवज़ा किसी के साथ बनते प्राई में आपना ध्यान को केद्रित करें अता या शुमे धहरी बनाकर रखें इसको प्रांद याश में आपके लिए शिमूंगे दोस्तों आपके अंदर बढ़ता अकिलापन अभी इस security भी बढ़ रहा है जिसकी वज़ा से कोई महत्पुन निरले लेते शमय आप गलतियां कर शकते हैं जिसका असर आपको निजी भोईश में नजराएगा दोस्तों बड़े निरले लेते शमय जिस व्यक्ति पर आपको बहुत अधिक विश्वास है उस व्यक्ति के साथ चर्चा करके निरले ले ये आपके लिए बैतर होंगे इसके प्राहण दोस्तों यश्मे आपके लिए इसे महोंगे दोस्तों यश्मि अपने कारियों शे शुमनित जो है नितियों को दुबारा से विचार करके उषपर और अधिक शुदार लाने की परयाश करें दोस्तों आपको अवशी सकात्मक परीडाम हाशिल होंगे अगर कोई पैत्रिक शमंदी ममला चल रहा है तो दोस्तों यश में बहुत ही अच्छा और असानी से उन्हें आप हल कर सकते हैं इसको प्रांदी दोस्तों यश में माता पिता या फिर किसी भी वरिष्ट व्यक्ति के अत्मस्रमान को ठेश नो पहुचाए आप जो है यश में अधित्तर काम घर में रहकर ही पूरा करें क्योंकि दोस्तों किसी भी प्रकार की बाहरी ग्योतिद्यों में नकार्तमक पहिणा मिलेंगे दोस्तों दुसरों से ज़्यादा उम्मिद नार रखकर अपने कारी शमता पर ही विश्वास रखें यह आपके लिए बैतर होगे इसको प्रांदों यश में आपके लिए जो समय होगे दोस्तों आपका समाजिक कारे में विशे सयोग भी रहेगा आपके दोबराल लिए गए निरले या दिये गए दान्रपूनी के विज़र आपको महनशिक समधान भी प्रांपत होगे इसको प्रांदों समय में किसी समाजिक समस्ता के साथ शाहरलिये काम करने छे आपकोसमानित भी क्या सकता है दोस्तों इस्तरी वर्ग के लिए यश्मिक दिन जो है खास तोर पर लाब दैग रहेगा दोस्तों यश्मिक भविश्मिंदी कोई भी उजना ना बना कर वर्तमान के कारियों पर अपना ध्यानत के दिर रखें आपको वश्वी सफलता प्राप्त होगी शाती दोस्तों कभी-कभी गुष्शावई होने के वज़े किसे के साथ सम्मन्ध खराब हो शकते हैं जिसकी वज़ेसे आपकी कारिक्शमता भी प्रवाइत होगी दोस्तों महत्पुन वस्तु को रखकर भूलने या फिर खो जाने के वज़ेसे तराव रहेगा परंतु चिंटा ना करें वज़ दू आपको घर में ही मिलेंगे इसको प्राहँ दोस्तों यह शमय आपके लिए उसे मिलेगी काफी दिन के बाद परिवार के लोगों से मिलने के आउश्वर आपको प्रापत हो सकते हैं जिसके दोआरा आपको खुश्यों की प्रापति भी हो होंगी इसको प्राहँ दोस्तों आपके लिए उसे मिह होंगे यह शमय किसी महत्मुन प्रजेक्ट पर पेसा लगाना बहुश में बहुत अधिक लाब दायग शाबित होगा शिर्फ यह शमय उजनाओं को उचित तरीके से क्रियानित करने की जुरत होंगी दोस्तों यह शम करके तो शमय के अनुषवार परवरतान लाना आपके लिए आउश्य होगा कभी कभी आपकी दिखाव की पर वैड़ते वी आपके लिए नुक्षान का कारण बहुत सकता है दोस्तों यह समय आपके लिए उसे महूंगी दोस्तों आपको अधिक मेहनत लेने के आउस्श्यत करने की सौच रहे हैं तो दोस्तों पारिबानिक वयक्तार वहाँ जबुटकी है। कि इसी दोस्तों यसमें अपने वाइबार को आप समय उद्मारा कर रखें यह आपके दोस्ती के लिए और आपके लव लाइब के लिए बैतर होंगे इसको प्राव और डिप्रेशन के सित्थी से बचने के लिए मेडिरेशन तथा योगा का आप शहराले तथा अपना घर की अन्मारी में या पिर तीजोरी में हल्दी की एक गांट जरूर रखेंगा तो दोस्तों और एश्यू अधिक जानकारे के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें वीडियो को लाइक करना ना भूलें धन्यवाद आपका शमय शुब रहे